स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।
हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं दीपक मिश्रा आपके सामने Morning Update लेकर हाजिर हूं और साथ में मेरे साथ हैं आज साजिया। आपको हम बताएंगे कि कल मुकाबले की अपडेट क्या है, उसके अलावा तमाम खबरें क्या है आज की बड़ी। तो सबसे पहले आपको अपडेट बता दें कि इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच जो दूसरा टेस्ट मैच चल रहा है उसके पहले दिन का खेल खत्म हुआ तो इंडिया एक मजबूत स्थिति में था। भारत की तरफ से KL Rahul ने सेंचुरी जड़ी, उसके अलावा रोहित शर्मा ने शानदार तिरासी रन बनाए। विराट कोहली हालांकि थोड़े अनलकी रहे, बड़े अच्छे टच में कल नजर आ रहे थे, कुछ अच्छे शॉट्स भी उन्होंने लगाए, लेकिन वो बयालीस रन पर रॉबिन्सन की एक गेंद पर आउट हो गए। इसके अलावा कल तमाम रिकॉर्ड्स बने, राहुल ने सेंचुरी लगाई।
2014 के बाद अगर Lord's पे किसी का सेंचुरी इंडियन टीम से है तो वो KL Rahul का है, जो कि बहुत अरसे बाद इंडिया के लिए आया है। और ओपनिंग पार्टनरशिप में देखा जाए तो आउटसाइड एशिया जो पहला सेंचुरी ओपनिंग स्टैंड बना है वो रोहित और KL Rahul के द्वारा बना है। और ये पहले लास्ट 2010 में गौतम गंभीर और वीरेंद्र सहवाग ने ही बनाया था।
बिल्कुल देखिए, और कल KL Rahul का प्रदर्शन कितना शानदार था। तीन साल बाद उन्होंने टेस्ट सेंचुरी जड़ी। आपको याद होगा कि पिछले बार 2018 दौरे पर जब आए थे वो इंग्लैंड, तब उन्होंने अपनी आखिरी सेंचुरी जड़ी थी और आखिरी टेस्ट मैच में ही थी। हालांकि इस बार उनका प्रदर्शन काफ़ी अच्छा है और होपफुली हम तो उम्मीद करते हैं कि इस दौरे पर वो कई सेंचुरी जड़े। उसके बाद बात करेंगे माइकल वॉन की, जो लगातार बयान देते रहते हैं, वो हमेशा टीम इंडिया के खिलाफ बातें करते हैं। हालांकि उनकी ज़्यादातर प्रेडिक्शन गलत ही जाती है, आपको पता है। हालांकि उन्होंने इस बार फिर भारतीय टीम के प्लेइंग इलेवन पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने ट्वीट करते हुए बताया कि जो टीम इंडिया ने प्लेइंग इलेवन चुनी है वो सही नहीं है, क्योंकि उसमें रविचंद्रन अश्विन का नाम शामिल नहीं है। हालांकि जो टीम इंडिया ने कल बल्लेबाजी की वो काफ़ी शानदार की और होपफुली उम्मीद करते हैं कि आठवें नंबर तक के बल्लेबाज की जरूरत ही ना पड़े। उसके अलावा वीवीएस लक्ष्मण ने भी साजिया अश्विन को लेकर एक बयान दिया।
यही कहा है कि उनको बिल्कुल समझ नहीं आया है कि अश्विन प्लेइंग 11 में क्यों नहीं है, जो बॉलर डब्ल्यूटीसी में बेस्ट बॉलर के लिए थे और सबसे अच्छा प्रदर्शन था उनका, उनका प्लेइंग 11 में लगातार ना होना क्या रीज़न है, उनको बिल्कुल नहीं समझ आया है।
तो देखिए बिल्कुल, और चार तेज गेंदबाजों के साथ उतरे हैं विराट कोहली। पहले ही वो ये जाहिर कर चुके हैं कि यही टेम्पलेट रहेगा उनका पूरा सीरीज में। इसके बाद बात करेंगे सौरव गांगुली की। दादा कल एक बार फिर से Lord's पहुंचे और उन्होंने जो पुरानी यादें हैं वो ताज़ा कर दी और इसके साथ ही उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी किया जिसमें उन्होंने अपनी पुरानी फोटो डाली जब वो दो उन्नीस सौ छियानवे में पहुंचे थे Lord's. उसके बाद उन्होंने लिखा कि देखिए, मैं एक खिलाड़ी के तौर पर, एक कप्तान के तौर पर और एक प्रशासक के तौर पर Lord's में पहुंचा हूं और तीनों ही बार भारत एक अच्छी स्थिति में है। तो दादा की वो पुरानी यादें उन्होंने ताज़ा की और सोशल मीडिया पे आप दादा के इंस्टाग्राम हैंडल पर जाकर वो पोस्ट देख भी सकते हैं। इसके बाद बात करेंगे श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड की। श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड, आपको पता होगा कि बहुत सारे क्राइसिस चल रहे थे उनके साथ, लेकिन जो भारत के खिलाफ सीरीज हुई उनकी हाल ही में पिछले महीने, तो उसको लेकर जो श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड है उन्होंने तकरीबन 100 करोड़ रुपए से ऊपर का जो कारोबार है वो किया है, उन्हें रेवेन्यू मिला है। इसका मतलब मालामाल हो गया है श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड भारत के खिलाफ सीरीज से।
जी बिल्कुल, जिस तरह से उनका प्रदर्शन रहा है और आकर पीछे से इंडिया को हराना उस सीरीज़ में उनको काफ़ी फ़ायदेमंद रहा है।
बिल्कुल, और आपको हमने पहले भी एक खबर बताई थी कि उन्होंने खिलाड़ियों को एक इनाम भी दिया है जो उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया टी ट्वेंटी सीरीज में। अब बात करेंगे मुंबई इंडियंस की, जिनके फैंस के लिए एक खुशखबरी है क्योंकि मुंबई इंडियंस की टीम यूएई पहुंच रही है। आज शुक्रवार को यूएई के लिए रवाना होगी।
ये भी एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि चेन्नई सुपर किंग्स भी आज यूएई के लिए रवाना होगी। सो धीरे धीरे सारी टीमें यूएई के लिए सेकेंड फ़ेज़ ऑफ़ IPL के लिए रवाना हो रही हैं।
बिल्कुल, और उसके बाद बात करेंगे जेम्स एंडरसन की। यार इस खिलाड़ी की, इस गेंदबाज की जितनी तारीफ की जाए कम है। लगातार रिकॉर्ड बनाते हैं। अभी कुछ समय पहले पिछले टेस्ट में इन्होंने अनिल कुंबले के रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया था और अब ये पैंतीस हजार गेंदें फेंकने वाले टेस्ट क्रिकेट में गेंदबाज बन गए हैं और पहले तेज गेंदबाज हैं जिन्होंने पैंतीस हजार से ऊपर गेंदें फेंकी हैं टेस्ट क्रिकेट में, तो अपने आप में ही एक कमाल का रिकॉर्ड। अब इसके बाद बात करेंगे Rishabh Pant की। देखिए कोई भी खबर हो Rishabh Pant का नाम ना आए, और Rishabh Pant को लेकर ये है कि कल जब इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के बीच मैच चल रहा था, मैच की शुरुआत होने से पहले Rishabh Pant इंग्लैंड के स्लिप कॉर्डन में Practice करते हुए दिखाई दिए। तो देखिए Rishabh Pant कोई भी मौका नहीं छूटते हैं, छोड़ते हैं, और जिस तरीके से उन्होंने लास्ट मैच में विकेट कीपिंग की थी और अपने उन्होंने जिस तरीके से इंग्लैंड की टीम के साथ स्लिप कॉर्डन में अभ्यास किया, वो कमाल ही कर रहे हैं।
जी बिल्कुल, हर गेम में Rishabh Pant कुछ ना कुछ नया करते दिखते हैं और जैसे कि कोहली ने भी कहा है, एक गेम चेंजर के तौर पे वो उनको देखते हैं और वो नया नया कुछ ज़रूर करते हैं।
बिल्कुल, देखिए Rishabh Pant हमेशा मैच वो खेल रहे हो, पिच पर हो या ना हो, वो हमेशा चर्चा में जरूर रहते हैं। इससे पहले भी हमने उनके कभी विकेट के पीछे से आप उनकी बातें सुनते हैं, उनके प्रदर्शन को देखते हैं। उसके अलावा विकेट कीपिंग को जिस तरीके से उनकी विकेट कीपिंग की तारीफ हो रही है पिछले मैच में, सबा करीम ने या तमाम जो पूर्व क्रिकेटर हैं उन्होंने तारीफ की है। अब बात करेंगे स्मृति मंधाना और हरमनप्रीत कौर की, जो इंग्लैंड से वापस लौट रही है। वो द हंड्रेड टूर्नामेंट में खेल रही थी, लेकिन अब वो भारत लौट रही हैं।
जी बिल्कुल, स्मृति मंधाना ने जहां फैमिली के रीजंस दिए हैं, उनको अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना है ऑस्ट्रेलिया दौरे से पहले जो कि अगले महीने स्टार्ट है, वहीं हरमनप्रीत कौर वापस कर रही हैं इंजरी की वजह से।
बिल्कुल, तो एक के लिए इंजरी मुख्य मुद्दा है तो दूसरा परिवार को तवज्जो देने के लिए भारत वापस आ रहे हैं। इसके बाद बात करेंगे नेशनल अवार्ड्स को लेकर, जिसके बारे में एक अपडेट ये है। अपडेट ये है कि इस बार जो नेशनल अवार्ड्स उनतीस अगस्त को दिए जाते थे वो थोड़ा सा लेट ले होंगे और इसके लिए वजह होगी साजिया।
जी बिल्कुल, इसकी वजह ये है कि जो हमारे sports मिनिस्टर हैं अनुराग ठाकुर, उन्होंने ये कहा है कि जो पैरा ओलंपिक गेम्स टोक्यो में होने वाले हैं उनको, उनकी परफॉर्मेंसेस को भी ध्यान रखते हुए ये अवार्ड्स दिए जाएंगे, इस वजह से ये डिले है।
बिल्कुल, देखिए जिस तरीके से ओलंपिक में इस बार हमारी टीम इंडिया ने शानदार प्रदर्शन किया, उम्मीद करते हैं कि पैरालंपिक में भी उसी तरीके का अच्छा प्रदर्शन रहेगा और जल्दी इस गेम की शुरुआत हो रही है और जिसकी अपडेट आपको कहाँ मिलेगी, स्पोर्ट्स तक पर ही मिलती है सारी अपडेट आपको। अब बात करेंगे एक और मुकाबले की, ये टेस्ट मैच चल रहा है वेस्ट इंडीज वर्सेस पाकिस्तान के बीच। इस मैच के बारे में आपको अपडेट दूँ तो कल ही ये मुकाबला शुरू हुआ और पहले दिन का खेल खत्म हुआ तो पाकिस्तान ने बनाए पहली पारी में दो रन और दिन का स्टंप्स होने तक वेस्ट इंडीज दो रन पर दो विकेट गंवा चुका है। तो देखिए ये मैच की हमने आपको सारी अपडेट दी, तमाम मैचेस बताए और मैचेस लगातार चल ही रहे हैं। आपको पता है इंडिया वर्सेस इंग्लैंड चल रहा है, वेस्ट इंडीज वर्सेस पाकिस्तान चल रहा है, तमाम द हंड्रेड टूर्नामेंट के भी मैचेस है और आगे बहुत लंबी सीरीज और बहुत लंबे टूर्नामेंट्स है। तो आप क्या करिए, आप जल्दी से Howzat ऐप को डाउनलोड कर लीजिए क्योंकि टीम जीत रही है पर आप मत चूकिए ये मौका। आप जल्दी से Howzat ऐप को डाउनलोड कीजिए, अपनी टीम बनाइए और ढेर सारे प्राइज जीतिए। और आप देख रहे हैं मेरे पीछे लगातार मैं आपसे कहता हूं कि अगर आप युवराज सिंह की टीम को हराएंगे तो दुगना कैश भी जीतेंगे।
बिल्कुल ज़रूरी है, आपको मौका मिल रहा है युवराज की टीम को हराने का, अपनी टीम बनाइए और युवराज की टीम को हराइए और दुगना कैश पाइए।
और इसके लिए आपको करना क्या है, इसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, लिंक पे जाना है, वहां क्लिक करना है और सीधे आप होम पेज पर पहुंचेंगे। होम पेज पर पहुंचिए और जल्दी से ऐप को डाउनलोड कर लीजिए और अपनी टीम बनाइए। और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर लीजिए, साथ ही हमारे चैनल स्पोर्ट्स तक को जल्दी सब्सक्राइब भी कर लो। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो कर लीजिए।
स्पोर्ट्स से जुड़ी किसी भी अपडेट के लिए स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करें और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज को भी जरूर फॉलो करें।